नमस्कार मित्रों, आप सभी के अपने YouTube channel Gram panchayat ki jankari में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो के माध्यम से आपको फसल बीमा योजना को लेकर जानकारी बताने वाले हैं कि आप फसल बीमा योजना को लेकर आवेदन कब तक कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता ही होगा कि हर हमेशा हर साल हमारी जो फसल होती हैं कहीं न कहीं उसको नुकसान होता है और फसल का बीमा न होने के कारण सरकार हमारी जो भरपाई देती है, यानी कि सरकार जो हमें पैसा देती है वो हम तक नहीं पहुंच पाता है। तो आपको फसल बीमा के लिए आवेदन कब तक करना है और किस तरह से आवेदन करना है और इस साल यानी कि 2021 के अंदर आवेदन करने के लिए कौन-कौन से बदलाव किए गए हैं और आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं और किस राज्य के अंदर आवेदन कर सकते हैं, सारी जानकारी का आपकी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, जिससे हमको आपको जानकारी पहुंचाने में आसानी हो सके। सबसे पहली जानकारी बताएं दोस्तों कि अगर आप फसल बीमा योजना के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो 29 जुलाई यानी कि 29 जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं। वहां तक आप आवेदन के लिए अंदर जो बदलाव करना चाहते हैं, अगर आपने कोई नई ज़मीन खरीदी है तो उसको भी ऐड करना चाहते हैं, आपने कोई कृषि को लेकर कोई नया उपजाऊ केंद्र बनाया हुआ है या पर उपजाऊ या, या फिर आपने ग्रीन हाउस प्लांट लगाया हुआ है तो उसको लेकर भी आप जानकारी अपडेट करवा सकते हैं। आपको बता दें, हमारे जितने भी किसान भाई हैं उनके खाते को लेकर भी काफ़ी परेशानियाँ हैं कि जिनके खाते अपडेट नहीं है, यानी कि पुराना खाता संख्या लगा हुआ है तो वहाँ तक उनका खाता बन चुका बन चुका या फिर बंद हो चुका है, तो उनकी पूरी जानकारी अपडेट अब अब तक 29 जुलाई यानी कि 29 जुलाई तक आप अपडेट करवा सकते हैं। ये हमारी सरकार के द्वारा बताया गया है, यानी कि किन किन राज्यों के लिए अवेलेबल है ये जो योजना है, तो ये पूरे भारत के लिए जितने भी राज्य हैं पूरे राज्यों के लिए ये अवेलेबल योजना है, तो आप सभी के आवेदन यहाँ से कर सकते हैं। अब आपको जानकारी बता दें जो ये आवेदन है वो किस तरह से करना है, आपको ये जानकारी मैं बता दूँ दोस्तों। तो ये आवेदन को पूरा पहले मैं आपको डिटेल टू डिटेल बता दूँ कि ये योजना क्या होती है, क्योंकि बहुत सारे हमारे किसान भाई हैं उनको इस योजना को लेकर जानकारी नहीं है। तो दोस्तों किसान भाई, तो किसान के पास क्या होती है, तो ज़मीन होती है और ज़मीन को मतलब यहाँ वहाँ पर वहाँ पर फसल उगती है और फसल क्या है, कीटनाशक या फिर कीटों के द्वारा या फिर बाढ़ आ जाने के कारण, पानी ज़्यादा आ जाने के कारण, बहुत ऐसे कारण जो होते हैं जिसके कारण उनकी जो फसल होती है वो नष्ट हो जाती है, जिसके कारण उनको जो फसल का कोई मुआवजा नहीं मिल पाता है, क्योंकि वो फसल बीमा योजना नहीं कर पाते हैं। यानी कि अगर वो फसल बीमा योजना के अंदर आवेदन करते हैं तो उनकी जितनी भी फसल थी उनका उसका पैसा मिल जाता है, यानी कि किसान को उसका पैसा मिल सके और जो बीज है वो दोबारा वो खरीद पाए, तो ये योजना उनको लाभ मिलता है। दोस्तों आपको जानकारी बदल फसल बीमा जो है इसको pm fasal bima yojana कहा जाता है। को किसान फ्रेंडली बनाने के लिए इसमें कई बदलाव किए गए हैं ताकि उन किसानों को हर साल में क्लेम मिले जिसकी फसल को नुकसान पहुंचा है। यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा ये बड़ी योजना चलाई गई है दोस्तों। ये अब से नहीं, काफ़ी सालों से चलाई जाती है, पर हम आवेदन करने से रह वंचित रह जाते हैं, यानी कि आवेदन नहीं कर पाते हैं। तो आपको जानकारी बता दूँ, जो आवेदन है वो कैसे से किसान क्रेडिट कार्ड जो होता है उसके थ्रू भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, बैंक ऑफ बड़ौदा है या फिर आप अन्य जितनी भी आपकी जो शाखाएं लगती हैं, अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में आपका आपका अकाउंट है तो आप 29 जुलाई 2021 तक आवेदन कर सकते हैं, यानी कि 30 जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं। 30 जुलाई तक आप जाकर, यानी कि आप अगर अगर अब आपको डॉक्यूमेंट्स की क्या क्या आवश्यकता है तो आपको बता दूं मैं जानकारी कि आपके जो जो खेती है, जो आपके जो ग्राम पंचायत के अंदर, आपके गांव के अंदर जो भी आपकी कृषि लायक जो भूमि है उसकी नकल होनी चाहिए, दो फोटो होनी चाहिए, आधार कार्ड, भामाशाह कार्ड, जितने भी डॉक्यूमेंट्स है आपको क्लियर करके ले जाने हैं। और साथ ही आपको आपके जो कहने मतलब जो किसान जो हैं, किसान भाई के जो क्रेडिट कार्ड, किसान क्रेडिट कार्ड जो बना होता है या किसान कार्ड जो बना होता है वो आपको साथ में ले जाना है और आवेदन करना है। अपने जो खाता संख्या है, मैं आपको बता दूं जानकारी, सबसे ज़्यादा किसान भाई का यही प्रॉब्लम हो रही है कि जो खाता है वो सही तरीके से अपडेट नहीं हो पा रहा है, तो आपको सही तरीके से आपका जो खाता है उसको अपडेट कर देना है, जिससे आपके राशि आप तक पहुँच सके। क्योंकि हर साल ये प्रॉब्लम आती है दोस्तों, आपको पूरा आवेदन कर लेना है। और आपको बता दूँ, यहाँ पर आपको जानकारी बता दूँ कि जो भी आप आवेदन करते हैं उसके अगर आपका किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है तो आपको तुरंत ही फायदा हो जाता है दोस्तों। तो अगर ये वीडियो आपको सही लगा और कोई जानकारी आपको देखने को मिली है इस वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जिससे दूसरे किसान भाइयों तक भी ये जानकारी पहुंच सके कि थर्टी जुलाई यानी तीस जुलाई तक हम आवेदन कर सकते हैं किसान जो बीमा योजना है उसके तहत। तो दोस्तों आप आवेदन के लिए जल्दी जाए और आवेदन कर दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।